हेलो प्यारे साथियों, स्वागत है आपके अपने प्यारे से YouTube channel physics by Sanjeet sir में। देखिए, पीछे हम दो वीडियो बना चुके हैं जिसमें ब्रिलियंट के हम क्वेश्चन बैंक का SOLUTION कर रहे हैं। तो ऑब्जेक्टिव के लिए एक वीडियो बनाए थे और एक लघु उत्तरीय प्रश्न के लिए बता रहे हैं। आज जो वीडियो बनाने वाले हैं वो वीडियो आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का है। तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो भी है उसका आज हम SOLUTION करेंगे। तो चलिए देखिए, क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन में आपका कह रहा है कि विद्युत तीव्रता किसे कहते हैं। एक विद्युतीय द्विध्रुव के अक्ष पर स्थित किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक प्राप्त करें। तो सबसे पहले हम लोग विद्युत तीव्रता का परिभाषा जानेंगे कि विद्युत तीव्रता होता क्या है। देखिए, विद्युत तीव्रता क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर कोई आवेश है और आवेश के चारों ओर विद्युत क्षेत्र है। तो विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर हम लोग जब किसी दूसरे आवेश को लाते हैं, विद्युत क्षेत्र के किसी भी बिंदु पर किसी परीक्षण आवेश को लाते हैं, तो वो परीक्षण आवेश एक बल का अनुभव करता है। तो हम मान लेते हैं कि यह एफ बल का अनुभव करता है, ठीक। तो मान के चलिए कि विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर जो आवेश हमारा क्यू नोट है वो एफ बल का अनुभव करता है। आवेश क्यू नोट कितना बल का अनुभव करता है? एफ बल का अनुभव करता है। तो एकांक आवेश कितना बल का अनुभव करेगा? तो एकांक आवेश एफ बटा क्यू नोट का अनुभव करेगा, क्यू नोट बल का अनुभव करेगा। और एकांक आवेश विद्युत क्षेत्र के किसी भी बिंदु पर जितना बल का अनुभव करता है उसी बल को विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं और उसे ई से लिखते हैं। तो हमारा फॉर्मूला हो जाता है ई बराबर एफ बटा में क्यू नोट हो जाता है। तो जैसा कि हमसे कहा था कि विद्युत तीव्रता को क्या करे, परिभाषित करे, यानी कि किसे कहते हैं। तो विद्युत तीव्रता का क्या परिभाषा होगा कि विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर एकांक आवेश द्वारा अनुभव किए गए बल को ही विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं या विद्युत तीव्रता कहते हैं। जो आपको बताना है, जैसे मान लीजिए कल के डेट में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पूछ देता, आपको यही परिभाषा बताना है। केवल विद्युत तीव्रता कह रहा है तो आपको यही परिभाषा बताना है। तो विद्युत तीव्रता समझ गए कि विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर एकांक आवेश द्वारा अनुभव किया गया बल को ही विद्युत तीव्रता कहते हैं। तो विद्युत तीव्रता का हमारा परिभाषा हो गया। अब देखिए, कहा है कि एक विद्युतीय द्विध्रुव के अक्ष पर स्थित किसी बिंदु पर विद्युत तीव्रता का व्यंजक ज्ञात करें। जैसे कि मान लीजिए यह हमारा कोई विद्युत द्विध्रुव है। विद्युत द्विध्रुव जानते हैं आप लोग कि एक प्लस क्यू और एक माइनस क्यू से बना हुआ एक निकाय होता है जिसके बीच की दूरी क्या होता है, ट्वेल्व होता है। और कह रहा है हमारा कि विद्युत द्विध्रुव के अक्ष पर, विद्युत द्विध्रुव के अक्ष पर, तो विद्युत द्विध्रुव का यही हमारा अक्ष है। तो इस पर कहीं एक बिंदु ले लेना है और उस बिंदु पर हमको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान ज्ञात करना है। तो चलिए इधर में हमको एक बिंदु ले लेते हैं, यहाँ बिंदु P है और यहीं हमको विद्युत तीव्रता का मान बताना है। तो विद्युत द्विध्रुव के अक्ष के किसी भी बिंदु पर विद्युत तीव्रता का जो मान होता है वो होता है E बराबर वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट और टू पी बटा में आर क्यू होता है। क्या होता है दोस्त? विद्युत विध्रुव के अक्ष पर किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का जो मान होता है E बराबर वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट और टू पी बटा आर क्यू होता है। लेकिन देखिए हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्न बना रहे हैं, तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में हमको विस्तार से इतना प्रूफ करना पड़ेगा कि आखिर अच्छी स्थिति में जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान इतना होता है तो कैसे होता है, नहीं समझे? देखिए क्वेश्चन पाँच नंबरिया है ना, तो पाँच नंबरिया क्वेश्चन का आंसर भी पाँच नंबरिया की तरह देना होता है। तो चलिए विद्युत विध्रुव के अक्ष पर हम लोग क्या करते हैं, बिंदु, किसी बिंदु पर विद्युत तीव्रता निकालते हैं। देखिए विद्युत विध्रुव के तीन गो स्थिति होता है, एगो अक्षीय स्थिति होता है, एगो निरक्षीय होता है अक्ष के लंबवत, और एगो किसी बिंदु पर होता है, जैसे तिरछा में होता है। ये तीनों स्थिति में विभव विद्युत क्षेत्र की तीव्रता याद रखना पड़ता है, क्योंकि इसमें से कुछ उठा के एग्जाम में पूछ देता है। छह गो यहाँ क्वेश्चन क्रिएट होता है पाँच नंबर या, एगो दू गो तो अक्ष पर होता है विभव विद्युत क्षेत्र, फिर निरक्षीय स्थिति में होता है विभव विद्युत क्षेत्र, फिर किसी बिंदु पर होता है विद्युत विभव विद्युत क्षेत्र। तो याद रखिएगा, नहीं याद रखिएगा तो कम से कम ये वाला हम बता रहे हैं, तो इसको तो आपको पक्का याद रखना पड़ेगा। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक विद्युत द्विध्रुव बनाते हैं। तो मान लेते हैं कि ये हमारा एक विद्युत द्विध्रुव है, यहाँ हम लिख देते हैं माइनस क्यू और यहाँ हम लिख देते हैं प्लस क्यू लिख देते हैं, इसका नाम दे देते हैं ए और यहाँ नाम दे देते हैं बी। अब विद्युत द्विध्रुव के अक्ष की किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालना है, तो इसके अक्ष पर हम इधर में कोई बिंदु ले लेते हैं, यहाँ पर मान लेते हैं कि बिंदु चलिए सी है, ठीक ना, और दोनों आवेशों के बीच की दूरी हमारा कितना होता है, ट्वेल्व होता है। विद्युत द्विध्रुव के दोनों आवेशों के बीच की दूरी ट्वेल्व होता है। विद्युत द्विध्रुव का ठीक बीच में एक केंद्र होता है जिसको हम लोग विद्युत द्विध्रुव का केंद्र कहते हैं। तो चूंकि केंद्र जो है मध्य बिंदु होता है, तो पूरा दूरी हमारा ट्वेल्व है यहाँ से यहाँ तक, ये वाला हमारा एल हो जाएगा, ये वाला हमारा एल हो जाएगा। हमको बिंदु सी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालना है, तो हम लोग क्या करते हैं कि जो भी दूरी लेते हैं केंद्र से लेते हैं। तो मान लेते हैं कि इसके केंद्र से बिंदु सी के जो बीच का दूरी है ये हमारा आर है। डायग्राम बनाना सीख गए तो बन जाएगा, ठीक ना, बहुत आसान पड़ता है। तो विद्युत विध्रुव के केंद्र से बिंदु सी के बीच की दूरी हमारा आर है, ठीक। तो देखिए यहाँ से बिंदु बी से बिंदु सी के बीच की दूरी कितना होगा, तो बिंदु बी से बिंदु सी के बीच का दूरी होगा मेरा आर माइनस एल होगा। अब कहिएगा कि आर माइनस एल कैसे होगा भाई, तो देखिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक हमारा आर है, ठीक ना, ओ से लेकर सी तक हमारा आर है, तो जब बी से हम लोग दूरी मापेंगे यहाँ तक तो एल दूरी कम हो जाएगा ना, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक ले एल भी है। तो जब बी से मापिएगा सी तक ले तो मेरा एल दूरी या आर में से क्या हो जाएगा, घट जाएगा, तो वही लिख दिया आर माइनस एल। फिर देखिए यहाँ से यदि हम दूरी ले बिंदु सी के बीच का, तो देखिए यहाँ तक मेरा आर है, यहाँ तक आर है, तो थोड़ा सा और इधर बढ़ेंगे तो कितना बढ़ जाएगा, एल बढ़ जाएगा। तो बिंदु ए से हमारा, बिंदु ए से बिंदु सी तक के जो बीच का दूरी होगा वो हमारा आर प्लस एल होगा। क्या होगा, आर प्लस एल होगा। ठीक है, ये मेरा डायग्राम कंप्लीट हो गया, लेकिन अभी भी इसमें कुछ बाकी है। देखिए <clears throat> जैसे कि जब हम लोग जानते हैं कि धन आवेश से विद्युत क्षेत्र जाता है, लेकिन ऋण आवेश पर विद्युत क्षेत्र कहीं से आता है, तो हम क्या कर रहे हैं कि यहाँ पर धन आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र को जाते हुए दर्शा दे रहे हैं ई वन को, और इधर से हम विद्युत क्षेत्र ऋण आवेश पर विद्युत क्षेत्र को आते हुए दर्शा देते हैं ई टू को। मतलब ऋण आवेश पर विद्युत क्षेत्र आता है तो ऋण आवेश के कारण जो विद्युत क्षेत्र होगा वो ई टू मान लिए हैं, और धन आवेश से विद्युत क्षेत्र जाता है तो इसके कारण हम ई वन मान लिए हैं। ये दोनों एक दूसरे से मिलेंगे बिंदु सी पर, तो दोनों का एक परिणामी विद्युत क्षेत्र आएगा, वही हमको मान ज्ञात करना है परिणामी विद्युत क्षेत्र का, जो कि हम आपको पहले बता दिए हैं ये कितना आता है। अब देखिए इसमें जैसे डायग्राम बनाते हैं तो डायग्राम में थोड़ा भाषा लिखना पड़ता है, भाषा लिखना बड़ा आसान होता है। देखिए कैसे लिखते हैं, ध्यान सुनिएगा। माना कि ए बी एक विद्युत द्विध्रुव है, माना कि ए बी एक विद्युत द्विध्रुव है जो माइनस क्यू और प्लस क्यू आवेश से मिलकर के बना हुआ है, जो माइनस क्यू और प्लस क्यू आवेश से मिलकर बना हुआ है, जिसके बीच की दूरी ट्वेल्व है, जिसके बीच की दूरी ट्वेल्व है, तथा विद्युत द्विध्रुव के केंद्र ओ से आर दूरी पर एक बिंदु सी है, जहां हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान ज्ञात करना है। इतना ही भाषा लिखना है, याद करना ही नहीं है, याद हो जाएगा। ध्यान से सुनिए। माना कि ए बी एक विद्युत द्विध्रुव है, ठीक, जो दो आवेशों से बना है, माइनस क्यू और माइनस प्लस क्यू आवेश से मिलकर बना है, जिसके बीच की दूरी ट्वेल्व है, तथा इसके केंद्र ओ से आर दूरी पर एक बिंदु सी है, जहां हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान ज्ञात करना है। इतने लैंग्वेज में लिखते हैं, ठीक ना। अब देखिए हम आपको जो भी पढ़ा रहे हैं ना, ये सब का आपको आंसर चाहिए, इसका पीडीएफ चाहिए, आंसर सहित, क्वेश्चन आंसर सहित आपको पीडीएफ चाहिए, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है ऐप का, ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा। उस ऐप पर सारा कोर्स है, उस कोर्स में क्वेश्चन बैंक का SOLUTION भी है, केमिस्ट्री का, फिजिक्स का, बायोलॉजी का, मैथ का, सब का SOLUTION है, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम आगे की ओर बढ़ते हैं। तो लैंग्वेज हो गया। अब देखिए आप लोग क्या करते हैं, एक बार प्लस क्यू आवेश के कारण बिंदु सी पर विद्युत क्षेत्र निकालते हैं, एक बार माइनस क्यू आवेश के कारण बिंदु सी पर विद्युत क्षेत्र निकालेंगे। अब दोनों को क्या करेंगे हम लोग, जोड़ देंगे। तो इसके लिए जानते हैं हम लोग क्या करते हैं, देखिए लिखते हैं इसको। चलिए डायग्राम थोड़ा छोटा कर लेते हैं ताकि मेरा काम बहुत आसानी से हो जाए। ठीक है, इतना में हो जाएगा। देखिए इसके बाद हम लोग क्या करते हैं कि प्लस क्यू आवेश के कारण बिंदु सी पर विद्युत क्षेत्र लिखते हैं। तो प्लस क्यू आवेश के कारण बिंदु सी पर विद्युत क्षेत्र हमारा ई वन है, तो ई वन बराबर मेरा क्या हो जाएगा, प्लस क्यू आवेश के कारण बिंदु सी पर विद्युत क्षेत्र, तो क्या लिखेंगे ई वन, और ई वन बराबर मेरा क्या हो जाएगा, ई वन बराबर मेरा हो जाएगा वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट और मेरा हो जाएगा क्यू, और बटा में देखिए प्लस क्यू आवेश से बिंदु सी के जो बीच का दूरी है वो आर माइनस एल है, तो किसी भी आवेश से आर दूरी पर विद्युत क्षेत्र का मान होता है वन बटा four pi epsilon naught Q बटा आर स्क्वायर होता है। लेकिन प्लस क्यू आवेश से बिंदु सी के जो बीच का दूरी है आर नहीं है, आर माइनस एल है, तो जो भी दूरी रहता है उसका स्क्वायर लिखा था। तो हम लोग क्या लिखेंगे, आर माइनस एल का होल स्क्वायर लिखेंगे। ये हमारा हो गया प्लस क्यू आवेश के कारण बिंदु सी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान। इसके बाद हम लोग क्या करते हैं कि माइनस क्यू आवेश के कारण बिंदु सी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान, तो माइनस क्यू आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का जो मान है वो ई टू है। ई टू बराबर हमारा है वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट और क्यू, और देखिए यहाँ से बिंदु सी के जो बीच की दूरी है आर प्लस एल है, तो बटा में हमारा क्या लिखाएगा, आर प्लस एल का होल स्क्वायर लिखाएगा। अब देखिए यहाँ ध्यान देने योग्य बात यह है कि वेक्टर ई वन और वेक्टर ई टू जो है एक दूसरे के विपरीत है, एक दूसरे के विपरीत है, तो थीटा का मान 180 डिग्री होगा। तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा कि चूंकि, चूंकि ई वन और ई टू, चूंकि ई वन और ई टू एक दूसरे के विपरीत दिशा में है, यहाँ लिख देंगे ई वन और ई टू एक दूसरे के, एक दूसरे के विपरीत दिशा में है, एक दूसरे के विपरीत दिशा में है, ठीक ना, दिशा में है। तो जब एक दूसरे के विपरीत दिशा में होते हैं तो थीटा बराबर 180 डिग्री होता है, तो इसलिए हम लोग क्या लिखेंगे, इसलिए थीटा बराबर 180 डिग्री। अब जब थीटा बराबर 180 डिग्री होता है तो देखिए विद्युत क्षेत्र हमारा सदिश राशि है, विद्युत क्षेत्र सदिश राशि है, और दो सदिश का जो परिणामी होता है उसका फॉर्मूला देखिए कुछ इस प्रकार से होता है, आर बराबर होता है under root A square plus B square और प्लस में हमारा two A B cos theta होता है। ये हमारा फॉर्मूला होता है। दो आवेशों के, सॉरी, दो सदिशों का जो परिणामी होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, under root A square B square two A B cos theta होता है, ठीक ना।
लेकिन जब थीटा बराबर 180 डिग्री होता है, जब थीटा बराबर 180 डिग्री होता है ना, तो हमारा आर बराबर ए माइनस बी आता है। आर का मान कितना आता है, ए माइनस बी आता है। हालांकि ये इलेवेंथ क्लास का वेक्टर है, यदि आप पढ़े होंगे तो ध्यान में होगा, क्योंकि यहाँ जब हम लोग थीटा की जगह एक सौ अस्सी डिग्री रखते हैं तो माइनस ए बी आ जाता है, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ए माइनस बी निकल जाता है। तो उसी प्रकार देखिए यहाँ पर ई वन और ई टू के बीच का जो है मेरा एंगल जो है एक सौ अस्सी डिग्री है, ये दोनों का ई वन और ई टू का जो रिजल्टेंट आएगा, परिणामी आएगा, वो मेरा कितना आएगा, रिजल्टेंट आएगा ई बराबर E one minus E two आएगा। क्या आएगा, E one minus E two आएगा। और नहीं तो आप अंडर रूट ए स्क्वायर के जगह ई वन का स्क्वायर, बी स्क्वायर के जगह पर ई टू का स्क्वायर और two into E one into E two और कोस एक सौ अस्सी डिग्री कर दीजिए। हाँ, लास्ट में हल करके यही आएगा कि ई बराबर E one minus E two आएगा। इसके बाद इसको सोल्व कर दीजिएगा, हो जाएगा। अब देखिए ई वन का मान यहाँ से रख दीजिए और ई टू का मान यहाँ से रख दीजिए आप, उसके बाद हल कर देते हैं। तो चलिए हम रख दिए हैं, ई वन और ई टू का मान रखते हैं वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट और क्यू बटा में हमारा आर माइनस एल का होल स्क्वायर और यहाँ माइनस वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट और मेरा क्यू बटा में आर प्लस एल का होल स्क्वायर कर देंगे यहाँ से। अब देखिए आपको एक बात दोनों में कॉमन दिख रहा होगा कि इसमें भी वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट है और क्यू है, इसमें भी वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट है और क्यू है, और जो चीज़ दोनों में एक समान होता है उसको हम लोग कॉमन ले लेते हैं। तो इसमें से हम लोग क्या कॉमन निकाल सकते हैं, तो कॉमन निकालेंगे वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट इंटू में क्यू, तो हमारा अंदर में क्या बचेगा, वन बटा आर माइनस एल का होल स्क्वायर और यहाँ बचेगा मेरा आर प्लस एल का होल स्क्वायर बचेगा, ठीक है। उसके बाद जानते हैं हम लोग क्या करेंगे, इसका और इसका एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम ले लेते हैं। चलिए अगला स्टेप में इधर तो मेरा हो जाएगा ई बराबर हो जाएगा ई बराबर वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट और इंटू में क्यू। एलसीएम लेंगे तो देखिए नीचे में तो मेरा हो जाएगा आर माइनस एल का होल स्क्वायर और इंटू में आर प्लस एल का होल स्क्वायर। यहाँ पर क्या लिखा आएगा, आर प्लस एल का whole square minus R minus L का होल स्क्वायर लिखा जाएगा यहाँ पर। अब देखिए ई बराबर मेरा हो जाएगा वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट और इंटू में क्यू। अब देखिए वो फार्मूला होता है, फार्मूला आपको याद हो चाहे नहीं हो, लेकिन हम लिखा देते हैं इधर। फार्मूला देखिए होता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर और माइनस ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर में होता है फोर ए बी होता है। नहीं तो इसको तुर के देख लीजिए, तुरिएगा तो कट छट के क्या आएगा, खाली फोर ए बी बचेगा। तो वैसा ही देखिए कुछ यहाँ भी आया है, तो इसको हम उसी फॉर्म में लिखेंगे, फोर इंटू आर एल लिख देंगे। जैसे फोर ए बी है ना तो फोर आर एल हो जाएगा। साइड में फॉर्मूला लिख लीजिएगा, बड़ी काम आएगा। नीचे में देखिए दोनों का स्क्वायर है, तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि आर माइनस एल प्लस में आर ऐसे करके पूरा के होल स्क्वायर कर देंगे एक साथ, कर देंगे कि नहीं, क्योंकि इसका भी स्क्वायर इसका भी स्क्वायर दोनों के एक ब्रैकेट में बंद करके पूरा का स्क्वायर। तो ई बराबर मेरा क्या हो जाएगा, वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट और इंटू में क्यू। देखिए ऊपर में इसको हम ऐसे लिख रहे हैं टू एल और गुना में टू आर लिख सकते हैं कि नहीं, क्योंकि टू से टू में गुना होगा तो फोर हो जाएगा, आर इंटू एल फिर आर एल हो जाएगा। देखिए ये हो गया A minus B into A plus B, तो मेरा क्या हो जाएगा A square minus B square, A square minus B square और पूरा का हमारा स्क्वायर। जैसे A minus B into A plus B, तो देखिए नहीं समझे हैं, रुकिए इसको मिटाते हैं, हम मिटा करके फिर से लिखते हैं, ठीक है। चलिए इसको मिटा देते हैं हम। तो इसको क्या लिखेंगे हम लोग, R square minus L square, अब पूरा के होल स्क्वायर हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं, क्योंकि ये हो गया A minus B into A plus B, तो उसका A square minus B square पूरा का फिर होल स्क्वायर हो गया। अब देखिए यहाँ पर एक और बात का ध्यान देना है आपको कि वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट, और देखिए यहाँ पर क्यू गुना ट्वेल्व है, क्यू गुना ट्वेल्व का वैल्यू पी होता है, तो हम लिख देंगे पी, और बटा मेरा क्या है यहाँ पर R square minus L square, अब पूरा का ही होल स्क्वायर। देखिए नहीं समझे, जैसे देखिए हम लोग जानते हैं कि विद्युत द्विध्रुव घूर्ण पी बराबर का होता है, पी बराबर क्यू गुना टू एल होता है, तो वही तो किए हैं हम। देखिए यहाँ पर क्यू गुना टू एल, तो क्यू गुना टू एल की जगह पी रख दिए, इंटू में हमारा टू आर है। इसके बाद देखिए हम लोग क्या करते हैं कि एक स्टेप और इसमें लिखते हैं, एक स्टेप क्या लिखते हैं वो ध्यान से देखिए। यदि, यदि आर बहुत बहुत बड़ा हो एल से, यदि आर जो है दूरी आर वो एल से बहुत बड़ा हो, तो जब आर एल से बहुत बड़ा होता है तो आर के तुलना में एल लगभग नगण्य होता है। देखिए यदि आर बहुत बड़ा हो एल से तो आर के तुलना में, आर के तुलना में, तुलना में एल लगभग नगण्य होता है। एल लगभग क्या होता है, नगण्य होता है, नहीं के बराबर होता है, नगण्य होता है, ठीक ना।
नगण्य होता है, ठीक। तो यहाँ एल को हम लोग नगण्य कर देंगे। क्यों नगण्य करते हैं, इसके पीछे कारण जानिए। जैसे देखिए दोनों आवेशों के बीच का जो जो दूरी होता है टू एल, वो बहुत बहुत ही छोटा होता है और उसके तुलना में यह दूरियां आर जो है बहुत बड़ा होता है। तो आर का एल से कोई संबंध जुटेगा नहीं, समझे? जैसे मान लीजिए कि आप मुकेश अंबानी से अपना रिश्ता जोड़ना चाहते हैं तो वो अपन औकात देखिए, वो कर औकात देखिए, वो बहुत बहुत बड़े हैं धन संपत्ति सब में, हम उनसे बहुत ही छोटा हो गए, तो उनका जुटे के कोई रिश्ता है ओकरा में? तो वही बात है यहाँ पर कि आर और एल के बीच में तुलना किया जाए तो आर बहुत बड़ा हो गया एल के तुलना में, तो एल उसके सामने क्या हो जाएगा, नगण्य हो जाएगा, नहीं के बराबर। तो उसी को हम लोग क्या लिखेंगे, ई बराबर वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट ए, और देखिए यहाँ पर मेरा P इंटू टू are तो रहेगा ही रहेगा, P गुना में टू are, लेकिन नीचे जो मेरा L है इसको हम लोग क्या कर देंगे, जीरो कर देंगे, ठीक ना। जीरो का स्क्वायर और पूरा का होल स्क्वायर। इसी को आगे हल करते हैं, वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट और इंटू में देखिए यहाँ P गुना टू are है, तो मेरा क्या हो जाएगा, P या गुना में यहाँ टू are हो गया, और नीचे में देखिए मेरा जीरो का स्क्वायर तो जीरो हो जाएगा, तो बचेगा खाली आर स्क्वायर, आर स्क्वायर का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, आर के पावर यहाँ फोर हो जाएगा। अब इसी को आप लिख दीजिए यहाँ पर ई बराबर वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट और इंटू पी गुना टू are. और देखिए नीचे में जैसे आर के पावर फोर है तो इसको हम लिख देते हैं आर क्यू इंटू are लिख देते हैं। इससे फायदा क्या होगा कि एक आर से आर हमारा कैंसिल हो जाएगा, तो मेरे पास क्या बचेगा, तो मेरे पास देखिए बचा है आपके लिए ई बराबर वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट और इंटू में P गुना टू और बटा में मेरा आर क्यू। इसी को आप ऐसे लिख दीजिए कि E बराबर वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट और इंटू में मेरा हो जाएगा टू पी या बटा में हो जाएगा आर क्यू हो जाएगा। और देखिए यही जो है अच्छी स्थिति में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान होता है। तो जैसे हम बताए हैं ना वैसे एकदम लिख दीजिएगा तो आपका एक नंबर नहीं कटेगा, पाँच में पाँच नंबर आपको मिलेगा। लेकिन हाँ, आपका राइटिंग सुंदर होना चाहिए ताकि जो चेक करे वो इम्प्रेस हो जाए और एक भी नंबर आपका नहीं काटे, इस बात का ध्यान रखिएगा। लास्ट में और इम्प्रेशन बनाना चाहते हैं तो आप लास्ट में लिख दीजिएगा कि यही अच्छी स्थिति में विद्युत क्षेत्र का व्यंजक है, यही अच्छी स्थिति में विद्युत क्षेत्र का व्यंजक है, ठीक ना। ये हमारा हो गया पाँच नंबर। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, जैसा कि अगला क्वेश्चन हमारा देखिए ये वाला है। अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है कि बाहरी विद्युत क्षेत्र में रखे विद्युत द्विध्रुव पर लगने वाले बल आघूर्ण के लिए व्यंजक प्राप्त करें, यानी कि टॉर्क का व्यंजक निकालना है। टॉर्क का फॉर्मूला आप लोग को मालूम होगा कि विद्युत क्षेत्र में किसी विद्युत द्विध्रुव पर लगने वाला जो टॉर्क होता है वो टाउ बराबर पी साइन थीटा होता है। टाउ बराबर क्या होता है? पी साइन थीटा होता है। या इसी को हम लोग ऐसे भी लिखते हैं कि वेक्टर टाउ बराबर वेक्टर पी क्रॉस वेक्टर ई लिखते हैं। ई जो है स्केलर फॉर्म में है, ये वाला वेक्टर फॉर्म में है, लेकिन यही टॉर्क होता है। लेकिन हम लोग से कहा गया है इसका व्यंजक निकालने के लिए, टॉर्क का व्यंजक निकालने के लिए कहा गया है, तो हम इसका व्यंजक निकालेंगे। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का क्या निकालेंगे? व्यंजक निकालेंगे। तो चलिए इसका व्यंजक निकालते हैं। सबसे पहले हमको एक सुंदर सा डायग्राम बनाना पड़ेगा। डायग्राम में देखिए क्या है, यहाँ पर हम एक समान विद्युत क्षेत्र पहले खींच देते हैं। इस प्रकार से एक समान विद्युत क्षेत्र को हम खींचेंगे। यहाँ पर देखिए खींच रहे हैं, खींच दिए, ठीक है। और इसमें हमको किसी विद्युत द्विध्रुव को रखना है, तो चलिए विद्युत द्विध्रुव को यहाँ पर हम रख देते हैं इस प्रकार से, ठीक ना। थोड़ा सा तिरछा हो गया है, इसको अंडू करना पड़ेगा हमको। चलिए इसको अंडू कर दिए और ये हमारा हो गया डायग्राम। यहाँ पर मान लीजिए कि यहाँ मेरा प्लस क्यू है और प्लस क्यू को विद्युत क्षेत्र प्रतिकर्षित करता है, तो इस पर लगने वाला बल क्यू ही होगा। यहाँ मान लेते हैं कि माइनस क्यू है, माइनस क्यू को आकर्षित करता है तो इस पर लगने वाला बल इधर की ओर होगा, यह भी बल मेरा क्यू ई ही होगा, ठीक। अब देखिए इस विद्युत द्विध्रुव पर दो गो एक साथ बल काम कर रहा है। ये जो हमारा लाइन दिख रहा है ये सब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है और इसी में हम क्या किए हैं, विद्युत द्विध्रुव को रखे हैं और इस पर टॉर्क निकालना है जो कि पहले ही बता चुके हैं। हम यहाँ से क्या करते हैं, डॉट डॉट से इसको क्या करते हैं, यहाँ से मिला देते हैं। कारण क्या है, क्योंकि जो टॉर्क का जो परिभाषा होता है, तो टॉर्क का परिभाषा होता है दो बल, दो बल में से कोई एक बल और दोनों बलों के बीच के लंबवत दूरी के गुणनफल को टॉर्क कहते हैं। यही टॉर्क का परिभाषा होता है। अब देखिए यहाँ पर हम मान लेते हैं कि जो हमारा विद्युत द्विध्रुव है, वो विद्युत द्विध्रुव जो है यहाँ पर मेरा थीटा कोण बना रहा है। यहाँ पर हम मान लेते हैं क्या कोण बना रहा है, थीटा कोण बना रहा है। तो ये वाला जो है ना एंगल, ये वाला हम कोण मान लेते हैं कि मेरा थीटा है। ये वाला कोण हम मान के चलते हैं कि ये वाला मेरा कोण क्या है, थीटा है यहाँ पर, ठीक है। तो <clears throat> और यहाँ नाम दे देते हैं ए, और यहाँ हम नाम दे देते हैं बी, यहाँ नाम देते हैं बी, और यहाँ हम नाम दे देते हैं सी नाम देते हैं, ठीक। यहाँ पर मेरा एंगल 90 डिग्री बन रहा है। अब देखिए ये हमारा डायग्राम जो है कंप्लीट हो गया। अब हमको क्या निकालना है, केवल टॉर्क निकालना है। आप चाहें तो यहाँ भी एंगल थीटा दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ भी एंगल थीटा दे सकते हैं, क्योंकि ये सब थीटा ही होता है, सब बराबर होता है, जानते हैं ना ज्यामिति के नियम से, तो उसी से बस हम लोग काम करना है। अब देखिए डायग्राम कंप्लीट हो गया। इसमें थोड़ा सा लैंग्वेज लिखते हैं। लैंग्वेज क्या लिखते हैं, ध्यान सुनिएगा। लैंग्वेज क्या होता है, कि माना कि ए बी एक विद्युत द्विध्रुव है, माना कि ए बी एक विद्युत द्विध्रुव है जो एक समान विद्युत क्षेत्र वेक्टर ई में स्थित है। माना कि ए बी एक विद्युत द्विध्रुव है जो एक समान विद्युत क्षेत्र वेक्टर ई में स्थित है, वेक्टर ई में स्थित है, जो विद्युत क्षेत्र के दिशा के साथ थीटा कोण बना रहा है, जो विद्युत क्षेत्र की दिशा के साथ थीटा कोण बना रहा है। तो हमको क्या निकालना है, इस पर टॉर्क निकालना है। और टॉर्क इसलिए इसके बाद लिखेंगे कि टॉर्क बराबर, टॉर्क का देखिए परिभाषा से ही इसका फॉर्मूला होता है, एक बल और गुना दोनों बलों के बीच की लंबवत दूरी, दोनों बलों के बीच की लंबवत दूरी, दोनों बलों के बीच की लंबवत दूरी, बीच की लंबवत, लंब, लंबवत दूरी, ठीक ना, दोनों में से कोई एक बल और दोनों बलों के बीच की लंबवत दूरी। तो देखिए टॉर्क को हम लिखते हैं टाउ से, टाउ से। देखिए एक बल हमारा क्यू ई उधर की ओर लग रहा है और दूसरा बल क्यू ई इधर की ओर लग रहा है, तो एक हमारा बल का मान क्या हो गया, क्यू इंटू ई हो गया। दोनों में से कोई एक बल का मान क्यू इंटू ई हो गया। वो अलग बात है कि दोनों बल एक दूसरे के विपरीत लग रहे हैं, लेकिन दो बल लग रहा है और दोनों के बीच के लंबवत दूरी, तो समझिएगा, जैसे एगो बल देखिए ऐसे काम कर रहा है और दूसरा का बल ऐसे काम कर रहा है, तो दोनों के बीच के लंबवत दूरी है ही ना होगा, नहीं समझे। एगो बल यहाँ से ऐसे काम कर रहा है, एगो बल यहाँ से ऐसे काम कर रहा है, तो एगो बल ऐसे है, एगो ऐसे है, तो दोनों के बीच का जो लंबवत दूरी है ई वाला होगा, ई वाला होगा कि नहीं। तो देखिए ई वाला हमारा दोनों के बीच के लंबवत दूरी है, ये जो दिखाई दे रहा है आपको ना, यही दोनों बलों के बीच की लंबवत दूरी होगा। तो लंबवत दूरी हमारा क्या लिखाएगा, बी सी लिखाएगा, और इसको समीकरण एक मान लीजिए, क्योंकि बी सी का मान हमको मालूम नहीं है। अब देखिए जैसे कि हम लोग जानते हैं कि विद्युत द्विध्रुव में दोनों आवेशों के जो बीच की दूरी होती है, दोनों आवेशों के बीच की दूरी ट्वेल्व होता है। आप पहले से भी जानते हैं कि विद्युत द्विध्रुव के एक ऐसा निकाय है जिसके दोनों आवेशों के बीच की दूरी ट्वेल्व होता है। हमको भाई बीसी का मान नहीं मालूम है, बीसी का मान हमको नहीं मालूम है, तो हम लोग चलेंगे अब यहाँ पर, अब समकोण त्रिभुज, अब समकोण त्रिभुज ए सी बी में, ए सी बी में चलेंगे। तो देखिए ए सी बी जो बन रहा है ए सी बी, तो इसमें यहाँ 90 डिग्री बन रहा है। 90 डिग्री के सामने वाला कर्ण होता है और थीटा के सामने वाला लंब होता है। तो इससे यदि हम लिखेंगे कि साइन थीटा, तो साइन थीटा बराबर लंब बटा कर्ण, तो थीटा के सामने वाला कर्ण हो गया मेरा बी सी, लिख देंगे यहाँ बी सी, और सॉरी गलती हो गया, थीटा के सामने वाला मेरा लंब हो गया बी सी, थीटा के सामने लंब हो गया बी सी, गलती से बोला गया तो उधर, और 90 डिग्री के सामने वाला कर्ण मेरा हो गया ए बी हो गया, तो लिख देंगे यहाँ पर।
तो यहाँ देखिए साइन थीटा बराबर मेरा जो है बी सी का वैल्यू हमको नहीं मालूम है, बी सी का नहीं मालूम तो उसको बी सी ही छोड़ देंगे हम, लेकिन ए बी का मालूम है, ए से बी के जो बीच का दूरी हमारा ट्वेल्व है, तो उसके जगह पर हम लोग ट्वेल्व लिख देंगे। इसलिए मेरा बी सी बराबर क्या हो जाएगा, तो यहाँ बी सी बराबर हो जाएगा मेरा ट्वेल्व साइन थीटा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ट्वेल्व साइन थीटा हो जाएगा। तो बी सी बराबर मेरा ट्वेल्व साइन थीटा हो गया। अब बी सी का मान हम लोग समीकरण एक में रख देंगे, तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा, क्या लिखना पड़ेगा, बी सी का मान समीकरण एक में रखने पर। तो चलिए लिख देते हैं, बी सी का मान मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर, रखने पर, ठीक, तो रख देते हैं। तो मेरा टाउ बराबर क्या था वहाँ, टाउ बराबर मेरा था क्यू इंटू ए, और बी सी के जगह हमको रखना है टू एल साइन थीटा रखना है, टू एल साइन थीटा रखना है। तो यहाँ देखिए मेरा क्या हो जाएगा, टाउ बराबर इसको हम लिख सकते हैं इस प्रकार से क्यू गुना में टू एल, देखिए यहाँ क्यू हो गया, यहाँ टू एल हो गया, इंटू में E sine theta, E sine theta लिख सकते हैं। तो अब देखिए यहाँ टाउ बराबर मेरा क्या हो जाएगा, क्यू गुना टू एल का वैल्यू पी होता है, और इंटू में मेरा यहाँ ई है और साइन थीटा है, नहीं समझे? देखिए आप पीछे पढ़े हैं, विद्युत द्विध्रुव घूर्ण जो होता है वो हमारा P बराबर होता है Q गुना टू एल होता है। विद्युत द्विध्रुव घूर्ण क्या होता है, P बराबर Q गुना टू एल होता है। तो वही तो हम किए हैं, Q गुना टू एल की जगह क्या कर दिए, P और E sine theta तो मेरा यहाँ ये है, है कि नहीं। अब देखिए इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसी को हम लिख देंगे यहाँ पर टाउ बराबर इस प्रकार से पी ई साइन थीटा, ठीक, पी ई साइन थीटा कर देंगे। और फिर यहाँ पर इसको हम लोग सदिश रूप में लिख देंगे। तो सदिश रूप में लिखते हैं तो ये मेरा हो जाता है सदिश रूप में, ठीक है, सदिश रूप में मेरा हो जाता है टाउ बराबर हो जाता है वेक्टर टाउ बराबर vector P cross vector E होता है। अब देखिए यह क्वेश्चन आपका ऑब्जेक्टिव में भी आता है एग्जाम में कि बाहरी विद्युत क्षेत्र में जब किसी विद्युत द्विध्रुव को रखा जाता है तो उस पर लगने वाला टॉर्क का मान कितना होता है, तो टाउ बराबर पी क्रॉस ई होता है। यदि यह नहीं मिले तो आप टाउ बराबर पी साइन थीटा खोज लीजिएगा। तो खैर ये तो पाँच नंबर क्वेश्चन था, इसलिए इतना डिराइव करना बहुत जरूरी था। आप लोग भी डिराइव कर दीजिएगा इसी प्रकार से, बहुत आसान क्वेश्चन पड़ता है। चलिए आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन जो है इधर है।
इसका देखिए, दो मज्जा गुटिकाओं जिनमें प्रत्येक का द्रव्यमान 0.2 ग्राम है। जो जो कहेगा ना सबसे पहले उसको लिख लेते हैं। कह रहा है कि दो मज्जा गुटिकाओं जिनमें प्रत्येक का द्रव्यमान कितना है, 0.2 ग्राम है। तो सबसे पहले हम m बराबर लिख ले रहे हैं 0.2 ग्राम लिख देते हैं। ग्राम को केजी में बदल देंगे 0.2 गुना दस के पावर माइनस तीन, ये हमारा ग्राम से किसमें हो गया, केजी में हो गया। चलिए फिर से आते हैं क्वेश्चन में। फिर कह रहा है कि प्रत्येक जो है 50 सेंटीमीटर के दो रेशम के धागे से लटकाया गया है। तो जो लटकाया जाए, देखिए कैसे एक्चुअल में क्या कह रहा है, कह रहा है आपसे ना कि इस प्रकार का जैसे डायग्राम है, इस क्वेश्चन जैसे इस प्रकार से जो है दो पीथ बॉल है मज्जा गुट्टी का यहाँ से लटकाया हुआ है इस प्रकार से, और दोनों का द्रव्यमान एक समान है और दोनों के डोरी का लंबाई कितना है, ये 50 सेंटीमीटर है। इस प्रकार से दोनों के डोरी की लंबाई 50 सेंटीमीटर है। इसका हम इक्वेशन डिराइव किए हुए हैं, आप लोग देखिएगा जब लेसन वन देखिएगा फिजिक्स का, तो उसमें हम इसका इक्वेशन डिराइव किए। उस इक्वेशन हमको याद है, हम उसी पर बनाएंगे, हम पूरा इक्वेशन दोबारा डिराइव नहीं करेंगे क्योंकि एक बार हम डिराइव कर चुके हैं। आप लोग देख लीजिएगा वीडियो में। चलिए, तो दोनों के जो जिससे बांध के लटकाया गया है उसका लंबाई कितना 50 सेंटीमीटर है। और फिर कह रहा है कि दो समान प्रकृति के बराबर आवेश दोनों पर दिया गया है, और यदि गुटिका 4 सेंटीमीटर दूरी पर विकर्षण के बाद रुक जाता है तो प्रत्येक गुटिका पर आवेश गणना करें। यानी क्वेश्चन में कहा है कि दोनों जो है प्रतिकर्षण के बाद ये वाला जो है 4 सेंटीमीटर की दूरी पर हमारा रुक जाता है, ठीक ना, यही क्वेश्चन में कहा है। तो कोई खास भारी नहीं है, बहुत हल्का है, इसको बना सकते हैं हम लोग। तो देखिए क्वेश्चन में हमारा दिया हुआ है कि डोरी का लंबाई कितना है, 50 सेंटीमीटर है। तो सेंटीमीटर को हम लोग मीटर में बदल देंगे। कैसे, मीटर में बदलने के लिए 100 से भागा किया जाता है। 50 में आप क्या कर दीजिए, 100 से भागा कर दीजिए, तो ये हमारा हो जाएगा एक बटा दो मीटर हो जाएगा, ठीक है। फिर देखिए एक्स का मान उसमें दिया है, दोनों के बीच की दूरी दिया है एक्स बराबर 4 सेंटीमीटर दिया है। तो सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए हम लोग 100 से भाग करते हैं, यानी कि 10 के पावर माइनस टू से गुना करते हैं, ठीक है। तो हमारा एक्स हो गया। हमको जो है दोनों पर आवेश निकालना है कि दोनों गुटिकाओं पर आवेश कितना है। दोनों पर कहा है कि बराबरी आवेश है, दोनों गुटिका जो लटकाया हुआ इसमें क्वेश्चन में कहा है कि दोनों पर आवेश का मान एक समान है, जितना इस पर है उतना ही इस पर है। तो हम एक के निकाल लेते हैं, दोनों के बराबर है, आ जाएगा। चलिए देखिए फार्मूला जो है ना, फार्मूला इसका होता है, इसका निकालने का, इसका फार्मूला देखिए हम आपको बताते हैं। इसका फार्मूला आप लोग याद रखिएगा। इसका फार्मूला जो होता है वो फार्मूला इसका होता है, यहाँ हम लिख देते हैं फार्मूला। देखिए इसका होता है एक्स क्यू बराबर होता है क्यू स्क्वायर इंटू एल बटा में टू पाई एप्सिलॉन नोट और इंटू में एम जी होता है। यही हमारा फार्मूला होता है, ठीक ना।
यही हमारा फार्मूला है इसमें, ठीक। इससे हमारा बड़ा आराम से बन जाएगा। अब देखिए इसमें हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा काम करना पड़ेगा। थोड़ा सा काम क्या करना पड़ेगा इसमें कि x का मान दिया हुआ हमको q का मान निकालना है। तो देखिए यहाँ हम x का मान वहाँ से रख देते हैं। x का मान कितना है, चार गुना दस के पावर माइनस दो, और इसके पावर में कितना हमारा तीन है। क्यू स्क्वायर छोड़ दीजिए, कुछ मत कीजिए। एल का मान वहाँ देखिए दिया हुआ है कितना है, एक बटा दो है एल का मान हमारा। इसमें देखिए हमारा टू पाई एप्सिलॉन नोट है ना, तो इसको थोड़ा हम लोग मॉडिफाई करते हैं। क्या मॉडिफाई करते हैं कि इसमें ऊपर में हम दो से गुना कर देते हैं, अब नीचे भी दो से गुना करेंगे। जैसे क्यू स्क्वायर इंटू एल है ना, तो ऊपर दो से गुना कर रहे हैं, नीचे दो से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा फोर पाई एप्सिलॉन नोट हो जाएगा। नहीं समझे हैं? जैसे ऊपर दो से गुना करेंगे यहाँ तो नीचे से दो से गुना करना पड़ेगा, तो ये टू पाई से क्या हो जाएगा फोर पाई एप्सिलॉन नोट, इंटू में हमारा एम जी, तो एम का मान देखिए दिया हुआ पर जीरो पॉइंट टू और गुना में दस के पावर माइनस तीन दिया है एम के मान, और जी का मान हम ले लेते हैं नौ पॉइंट ले नौ नौ पॉइंट आठ ले ले कि दस ले ले, दस लेने पर ज़्यादा आसान रहेगा, दस लेने पर ज़्यादा आसान रहेगा। तो हम क्या करते हैं कि यहाँ दस ही ले लेते हैं, इसका मान हम यहाँ दस ले लेते हैं, जी का मान, जी का मान नाइन पॉइंट एट भी होता है। देखिए यहाँ पर आपको दो से दो कटता हुआ नजर आ रहा होगा, और कुछ कट रहा है तो कहिए, नहीं कट रहा है तो छोड़ देते हैं। इसके बाद हम क्या करेंगे कि इस समीकरण हम प्रूफ किए हुए, ये बात का ध्यान रखिएगा, ये नहीं कि हम डायरेक्टली लिख दिए हैं। इस समीकरण को हम खूब सुंदर से प्रूफ किए हैं, एकदम समझा समझा के कैसे इतना आता है। आपको डाउट होगा तो देख लीजिएगा मेरा वीडियो लेक्चर वन सॉरी लेसन वन का जो पूरा वीडियो है सब प्ले लिस्ट में है, वहाँ से देख सकते हैं। यहाँ देखिए ये जो मेरा चार का क्यू है, तो चार के क्यू के मेरा क्या हो जाएगा, चौंसठ हो जाएगा, होगा कि नहीं। ये हो जाएगा दस के पावर माइनस छः हो जाएगा, ठीक। यहाँ देखिए ऊपर में क्यू स्क्वायर है और वन बटा में फोर पाई एप्सिलॉन नोट यहाँ हमारे जो है वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट है ना मेरा, और गुना में यहाँ क्यू स्क्वायर है। और देखिए नीचे में क्या है मेरा, इसको दस से इसमें गुना कर दीजिए, दस से गुना कीजिएगा तो क्या हो जाएगा आपका, दस से गुना हो जाएगा तो मेरा दो हो जाएगा, गुना दस के पावर माइनस तीन है यहाँ पर। अब देखिए हम लोग जानते हैं कि इसका मान कितना होता है, देखिए चौंसठ गुना दस के पावर माइनस छः, इसका मेरा मान होता है नौ गुना दस के पावर नौ होता है। वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन के वैल्यू नौ गुना दस के पावर नौ होता है। यहाँ देखिए घटेगा इसमें आपका एक चलिए घटाइए मत, छोड़ दीजिए, क्यू स्क्वायर और बटा में मेरा यहाँ पर दो गुना दस के पावर माइनस तीन है। तो अब यहाँ गुना करते हैं, इससे हम लोग इसमें गुना करेंगे, इससे इसमें गुना करेंगे तो मेरा क्या हो जाएगा, चलिए गुना कर देना, देख लीजिएगा ध्यान से, कहीं डाउट होगा तो पूछ लीजिएगा, क्योंकि हम भाई अपना स्तर से हर एक पॉइंट को समझा के ही बता रहे हैं, छोड़ के नहीं भाग रहे हैं। तो चलिए तिरछा तिरछी गुना करते हैं, इससे हम लोग इसमें गुना करेंगे तो मेरा हो जाएगा चौंसठ गुना दो हो जाएगा, और ये हो जाएगा दस के पावर माइनस छः और गुना दस के पावर माइनस तीन, और इधर मेरा क्या हो जाएगा नौ और गुना में दस के पावर नौ, और यहाँ क्यू स्क्वायर हो जाएगा। हमको क्यू का मान निकालना है, तो हम क्या करते हैं कि इसको इन्हें भागा में भेज देते हैं। तो यहाँ मेरा क्या हो जाएगा दोस्त, यहाँ मेरा हो जाएगा चौंसठ गुना दो और गुना दस के पावर माइनस नौ, और यहाँ मेरा हो जाएगा नौ गुना दस के पावर नौ, इंटू में यहाँ क्या हो जाएगा क्यू स्क्वायर हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं क्यू स्क्वायर यहाँ। अब देखिए इसके बाद हम क्या कर रहे हैं कि इसके बाद, इसके बाद दो तरीके, इसके बाद हम कर रहे हैं दोस्त कि क्यू स्क्वायर को इधर लिखते हैं, क्यू स्क्वायर को हम इधर लिख देते हैं, और ये दस के पावर माइनस नौ को हम ऊपर लेके चल जाते हैं, तो मेरा हो जाएगा चौंसठ गुना दो, ठीक, और यहाँ गुना में दस के पावर माइनस नौ, एगो हई हो जाएगा ऊपर तो हो जाएगा दस के पावर माइनस नौ, और नीचे में मेरा क्या बचेगा, केवल नौ बचेगा। तो इधर से हम लोग जब स्क्वायर हटाएंगे तो उधर रूट चढ़ जाएगा, तो यहाँ पर क्यू बराबर क्या हो जाएगा, अंडर रूट है चौंसठ गुना दो और गुना दस के पावर माइनस नौ और गुना दस के पावर माइनस नौ, और नीचे में हमारा नौ। अब देखिए चौंसठ का वर्गमूल आठ निकलेगा, तो चौंसठ का वर्गमूल हम आठ निकाल दिए, ठीक, चौंसठ का वर्गमूल आठ निकाल दिए, दो का तो निकलेगा नहीं, दो ऐसी रह जाएगा, लेकिन दो को दस के पावर माइनस नौ, दस के पावर माइनस नौ होते वो निकलेगा ना, दस के पावर माइनस नौ निकल जाएगा एगो, और ये हमारा रूट अंडर टू ही रहेगा। और यहाँ देखिए नौ का वर्गमूल कितना होता है दोस्त, नौ का वर्गमूल तीन होता है, तो यहाँ पर तीन लिख देंगे। अब देखिए अब मजा आया, हालांकि बहुत आसान था, भारी नहीं है, जो भी है खाली धैर्य से इसको कैलकुलेट करना है। क्यू बराबर मेरा आ गया है, तो यहाँ हम लोग जानते हैं कि रूट टू का जो मान होता है एक दशमलव चार एक चार होता है, ठीक, अब गुना दस के पावर माइनस नौ है मेरा, और बटा में यहाँ पर मेरा तीन है। अब इसको गुना कर दीजिए, गुना कर दीजिए, इसको गुना करेंगे तो आठ चौके बत्तीस के दो और आठ है और तीन ग्यारह के एक, फिर आठ चौके बत्तीस के दो, आठ तीन ग्यारह हो जाएगा मेरा यहाँ पर। दशमलव दाहिने तरफ से तीन अंक के बाद बट्टा में मेरा यहाँ तीन हो गया, गुना में दस के पावर माइनस नौ हो गया, ठीक है। तो यहाँ भाग दे दीजिए, भाग दीजिएगा तो कितना हो जाएगा दोस्त, देखिए नहीं समझे, जैसे रूट टू का मान होता है एक दशमलव चार एक चार होता है, रख दिए, आठ से गुना करेंगे आठ चौके बत्तीस के दो, फिर इसमें होगा तो आठ तीन ग्यारह, तो ग्यारह के एक, फिर एक में आठ चौके बत्तीस के दो, अच्छा ग्यारह एक तरीके छूट गया यहाँ पर, ग्यारह तो यहाँ पर बत्तीस एक तैंतीस न होता ना, एकदम गलती हो गया यहाँ पर गुना करें में। चलिए फिर से लिख रहे हैं, गलती गलती हो गया है। आठ चौके बत्तीस के दो, ठीक ना, ग्यारह के एक, फिर यहाँ पर आठ चौके बत्तीस के दो एक तैंतीस के तीन हो जाएगा, और फिर यहाँ पर ग्यारह, ठीक, तो ग्यारह दशमलव इतना हो जाएगा बटा में तीन। अब इसको भाग देते हैं, हमारा तीन बार में कटेगा, तीन बार में कटेगा ना जी, तीन बार में कट जाएगा हमारा, तो बचेगा दो, तो दो बचेगा तो क्या हो जाएगा ये यहाँ तेईस हो जाएगा। तेईस में हम लोग भाग देंगे तो कई बार में कटेगा, इक्कीस बार में कटेगा आपका सात, फिर ओकरा में से बचेगा दो, दो फिर बचेगा उसमें से, तो फिर ग्यारह हो जाएगा, तो फिर हमारा कई बार में कटेगा तीन बार में, फिर ओकरा में से क्या बचेगा, फिर ओकरा में से बचेगा दो बचेगा, तो बाईस हो जाएगा, तो बाईस हो जाएगा तो फिर सात बार में कटेगा, यानी कि लगभग इतने आएगा, ठीक ना। आओ नहीं अब काटेंगे, फिर अब तीन आएगा, फिर यानी कि लगभग मेरा इतना कूलम आएगा। तो क्वेश्चन में जो पूछा था कि दोनों गुटिकाओं पर आवेश का मान कितना होगा, तो दोनों गुटिकाओं पर आवेश का मान होगा तीन दशमलव सात तीन सात या गुना दस के पावर माइनस नौ कूलम, दस के पावर माइनस नौ कूलम। आप चाहें तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, यही आंसर इसे हो गया है, यहीं तक आंसर हो गया है, ठीक ना। तो जो हम फार्मूला बताया था ना कि एक्स क्यू बराबर होता है क्यू स्क्वायर इंटू एल बटा में two pi M G in two pi epsilon naught into M G, उस फार्मूला के इस्तेमाल करके ही बन जाता है। अब जैसे BRILLIANT QUESTION BANK में देखिएगा तो अजीबे भद्दा तरीका से बनाया हुआ है, आपको पसंद नहीं पड़ेगा, इसलिए आप इस तरीका से बनाइएगा जो हम तरीका से बताएं, इससे बहुत आसान पड़ेगा आपको, केवल एक फार्मूला ही याद करना पड़ेगा, बाकी तो सब बल्ले बल्ले हैं। इसको चाहेंगे तो थोड़ा सा हम लोग और भी बढ़ा सकते हैं, जानते हैं कैसे। इसको देखिए हम लिख सकते हैं इस प्रकार से, Q बराबर तीन पॉइंट सेवन तीन सेवन में नैनो कूलम। अब कहिए सर नैनो कूलम कैसे लिख दिए, तो देखिए हम आपको बताए हुए हैं कि एक नैनो कूलम बराबर होता है दस के पावर माइनस नौ कुलम होता है। एक नैनो कुलम बराबर दस के पावर माइनस नौ कुलम होता है। तो देखिए यहाँ दस के पावर माइनस नौ कुलम आपको दिखाई दिया। तो दस के पावर माइनस नौ कुलम को हम लोग एक नैनो कुलम लिख देंगे तो एक से एक में गुना होगा तो तीन दशमलव सात तीन सात नैनो कुलम। तो चाहे तो हम लोग आंसर को यहाँ तक भी पहुँचा सकते हैं, ठीक ना। तो मेरा आंसर तो इसे यहीं तक हो गया है, लेकिन मान लीजिए कि और आगे बढ़ाना हो तो ठीक है। तो फिर अब हम अगला वीडियो मिलते हैं आपसे फिर नया वीडियो के नया क्वेश्चन के साथ। और QUESTION BANK जो भी है ब्रिलियंट का, जिसमें ऑब्जेक्टिव है चैप्टर वाइज, लघु उत्तरीय है, दीर्घ उत्तरीय है, उस सबको हम बारी बारी से SOLUTION करते चलेंगे। प्ले लिस्ट में दिया गया है और इसका पूरा पीडीएफ चाहिए आपको SOLUTION के साथ है तो आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया है वहाँ पर क्लिक करके आप पीडीएफ ले लीजिए, वहाँ से पूरा आंसर क्वेश्चन सब लिख के बनाया हुआ है। और नहीं तो हम SOLUTION करते चल रहे हैं, आप वीडियो पॉज कर करके उतार लीजिएगा, वो आपके लिए बहुत अच्छा होगा, पैसा बच जाएगा। मिलते हैं आपसे अगला वीडियो में। जय हिंद प्यारे बालकों।